खत्रों के खिलारी का सीजन 12 अपने दमदार स्टन्ट से चर्चाओं में रहता है हर अफते एक से बढ़कर एक बैतरीन इस्टन्ट और फिर उसके बाद रुए शेटी की कंटेंस्टन के साथ मस्ती ओडियन्स को खूब पसंद आती है शो में इस बार कई जाने माने चेहरे शामिल हैं जिने देखकर उनके फैंस काफी एकसाइटेड रहते हैं इस हफते का एफिसोड भी काफी इंटरस्टिंग रहा जहां ये शो अपने पांच हफते पूरे कर चुका है और इन पांच हफतों में कई धमाकेदार स्टन्ट हुए कुछ खिराडियों की हालत खराब हुई तो कुछ ने इस टन्ट से हार माली और अपने घर बापस चले गई चुक चलिए जानते हैं इस हफते आखिर शो में क्या हुआ सबसे पहला स्टन्ट शुरू हुआ जननत जुबैर से जननत जुबैर जिनको एक वाटर स्टन्ट करना था जननत ने स्टन्ट काफी फास्ट किया लेकिन एंड में उनकी हालत खराब हो गई और जननत पानी में ही वियोश हो गई और थोड़े वक्त के लिए सब की सांसे थ पा रहे थे लेकिन राजीब ने इस जोकिम भरे स्टन्ट को पूरा किया और वही जीत गए इसके बाद जननत को फियर फंदा मिला वहीं इसके बाद प्रतीक के साथ एक फ़न स्टन्ट हुआ जिसमें वह भी पानी में गए थे अगला स्टन्ट सिती जहां और कने का मान के बीच हुआ जो सीधा हवा में था इस्टन्ट को हेलिकौप्टर पर करना था सबसे पहले इस्टन्ट करने का मान नहीं किया और उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया काफी जल्दी पानी में गिर गए इसके बाद जिरती जांग गई और उन्होंने इस तर्ण करते हुव फ्लैक्स निकालने थे और यह रोट्स गूम रहे थे और यह एलिमिनेशन इस्टंट प्रतीक सेचपाल जन्रत जुबैर और कनेका मान के बीच होना था सबसे पहले इसे कनेका ने किया फिर जन्रत ने किया और एंड में इसे प्रतीक ने किया कनेका और जन्रत ने तो बाजी मार ली लिकिन प्रतीक चूप गए और उन्हें इस हफ़ते घर जाना पड़ा वैल तो आपको क्या लगता है कि क्या सच में प्रतीक इस हफ़ते इस टर्ण ना करने के चलते इस शो से बाहर हुए हैं या फिर प्रतीक का अपने घर जाना शो में फिक्स किया हुआ क्या प्रती के जगे इस हफते किसी और कंटेस्टन को शो से बाहर होना चाहिए था? तो आपकी इस वारे में क्या राए हमां कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथ में वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आगे भी ऐसी ही और इंटरस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरू करें